Hello dosto, आज हम लोग देखेंगे क्लास टेन। क्लास टेन का जो है हिस्ट्री देखेंगे, जो कि हिस्ट्री का जो है आपका सेवन नंबर चैप्टर होगा, जबकि इससे पहले की वीडियो में जो है एक से सिक्स तक का जो है वीडियो बना दिए थे, तो इसको उस वीडियो का लिंक जो है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो उसे भी आप देख लीजिएगा। और ये जो है आपका चैप्टर सेवन होगा, जिसका नाम है व्यापार और भूमंडलीकरण। इससे जो भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन होगा वो सारा क्वेश्चन इस वीडियो में है, तो आप इस वीडियो को पूरे अंत तक देखिएगा। सारा क्वेश्चन जो है आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। देखिए, पहला क्वेश्चन है, आधुनिक युग में अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में होने वाली सबसे बड़ी क्रांति कौन सी है? तो आधुनिक युग में जो अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में होने वाली जो सबसे बड़ी क्रांति है वो कौन सी क्रांति है? तो औद्योगिक क्रांति है। कौन सी क्रांति है? औद्योगिक क्रांति। और औद्योगिक क्रांति का जो है प्रारंभ कहाँ से हुआ था? तो औद्योगिक क्रांति का जो प्रारंभ है वो इंग्लैंड से हुआ था। कहाँ से हुआ था? इंग्लैंड थे, इंग्लैंड से। और कब हुआ था? तो ये जो है सोलह सौ अट्ठासी ईस्वी में हुआ था, यानी ऑप्शन नंबर बी जो है इसका बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गिरमिटिया मजदूर बिहार के किस क्षेत्र से भेजे जाते थे? तो देखिए, ये काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन पूछा गया है, तो कि गिरमिटिया मजदूर जो है भारत के किस क्षेत्र से भेजा जाता था? तो ये जो है पश्चिमी क्षेत्र से भेजा जाता है। कहाँ से? बिहार के पश्चिमी क्षेत्र, यानी ऑप्शन नंबर बी इसका राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रेटन वुड्स सम्मेलन किस वर्ष हुआ था? तो वेटम, ब्रेटन वुड्स जो सम्मेलन है ये किस वर्ष हुआ था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, यानी 1944 में। कब भेजा गया था? 1944। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूमंडलीकरण की शुरुआत किस दशक में हुई? तो भूमंडलीकरण की जो शुरुआत है ये किस दशक में हुई? तो ये उन्नीस सौ दस, उन्नीस सौ नब्बे के दशक में। कब हुआ? 1990 के दशक में ये प्रारंभ हुआ था। तो ऑप्शन नंबर ए राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राचीन काल में किस स्थल मार्ग से एशिया और यूरोप का व्यापार होता था? तो किस मार्ग से जो है एशिया और यूरोप का व्यापार होता था? तो ये होता था आपका रेशम मार्ग से। किससे होता था? रेशम मार्ग, जो एशिया और यूरोप को जोड़ने वाला मार्ग था। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्थिक संकट के कारण यूरोप में कौन सी नई शासन प्रणाली का उदय हुआ? तो आर्थिक संकट के कारण जो है यूरोप में जो नई आर्थिक प्रणाली का जो उदय हुआ वो कौन सा था? तो वो जो है आपका फांसीवादी नाजीवादी शासन था, यानी ऑप्शन नंबर सी राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गिरमिटिया मजदूर को निम्नलिखित में किसके उत्पादन में लगाया जाता था? तो गिरमिटिया मजदूर को जो है किसके उत्पादन में लगाया जाता था? तो वो नकदी फसल। कौन से फसल में? नकदी फसल। अब यदि आपसे पूछ लिया जाए कि नकदी फसल क्या होता है, तो वैसी फसल जिससे काटने से तुरंत जो है पैसा प्राप्त हो जाए उसे नकदी फसल कहते हैं। जैसे जो है आपका गन्ना, क्या है? गन्ना जो है आपका नकदी फसल है, यानी ऑप्शन नंबर ए राइट है। अब फसल जो है कई प्रकार के होते हैं। फसल वैसे तीन प्रकार के होते हैं, जैसे कि आप रबी फसल, खरीफ फसल, खरीफ फसल और एक जो है जायद फसल होता है। ये तीन तरह के फसल होते हैं।
रबी फसल में जो है आपके गेहूं आते हैं, खरीफ फसल में आपका धान होता है और जायद फसल में सब्जियां होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट है द्वितीय विश्व युद्ध के बाद यूरोप में कौन सी संस्था का उदय आर्थिक दुष्प्रभावों को समाप्त करने के लिए हुआ? तो कौन सी संस्था का जो है, कौन सी संस्था जो है यूरोप में बनाया गया था आर्थिक, आर्थिक दुष्प्रभावों को समाप्त करने के लिए? तो इसका सही आंसर होगा यूरोपीय संघ। कौन सा? यूरोपीय संघ, यानी ऑप्शन नंबर डी राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वाणिज्यिक क्रांति का महत्वपूर्ण केंद्र कौन था? तो वाणिज्यिक क्रांति का जो महत्वपूर्ण केंद्र था वो कौन था? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी इंग्लैंड था। कौन था? इंग्लैंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिलमुन व्यापारिक केंद्र कहाँ स्थित है? तो दिलमुन जो व्यापारिक केंद्र है ये कहाँ स्थित है? तो ये बहरीन में है। कहाँ है? बहरीन, यानी ऑप्शन नंबर ए राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में किसने वाणिज्यिक क्रांति को जन्म दिया? तो कौन जो है वाणिज्यिक क्रांति को जन्म दिया? तो ये आपका उपयुक्त सभी हो जाएगा, यानी भौगोलिक खोजें, पुनर्जागरण, राष्ट्रीय राज्यों का उदय, तो इन सभी का जो है योगदान था। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन्नीसवीं शताब्दी के विश्व बाजार का आधार था। तो उन्नीसवीं शताब्दी का जो विश्व बाजार था इसका आधार क्या था? तो इसका आधार था कपड़ा उद्योग। क्या था? कपड़ा उद्योग, यानी ऑप्शन नंबर ए राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेशम मार्ग कहाँ से आरंभ होता था? तो रेशम मार्ग जो है कहाँ से आरंभ होता था? तो ये जो है आपके चीन से आरंभ होते थे और ये यूरोप तक जाते थे। कहाँ तक जाते थे? यूरोप तक जाते थे। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आलू अकाल किस देश में पड़ा था? तो आलू अकाल जो है ये किस देश में पड़ा? तो आयरलैंड में पड़ा। कहाँ पड़ा? आयरलैंड में जो है आलू अकाल, यानी ऑप्शन नंबर बी राइट है। नेक्स्ट है, कॉर्न लॉ किस देश में पारित किया गया? कॉर्न लॉ जो है ये किस देश में पारित किया गया था? तो इसका सही आंसर होगा आपका ब्रिटेन। और ये सारा का सारा क्वेश्चन जो है आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। यदि जो है आप 2024 में एग्जाम देते हैं तो आपके लिए काफ़ी बेहतर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में केनाल कॉलोनी किस प्रांत में बनाई गई? तो केनाल, केनाल कॉलोनी जो है किस प्रांत में बनाया गया था? तो इसका सही आंसर होगा पंजाब। कौन सा होगा? पंजाब। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, होसे मेला का आयोजन कहाँ किया जाता है? तो होसे मेला जो है ये कहाँ आयोजन किया जाता है? तो ये किया जाता है त्रिनिदाद में। कहाँ? त्रिनिदाद में किया जाता है, यानी ऑप्शन नंबर सी राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दक्षिस, दक्षिस की स्थापना किस वर्ष हुई? तो दक्षिस की जो स्थापना है ये किस वर्ष हुई थी? तो इसका सही आंसर होगा 1985। कब? 1985। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहला विश्व बाजार के रूप में कौन सा शहर उभर कर आया? तो पहला विश्व बाजार के रूप में कौन सा शहर उभर कर आया? तो ये आपका अलेक्जेंड्रिया आया था। कौन आया था? अलेक्जेंड्रिया, यानी ऑप्शन नंबर ए जो है राइट है। नेक्स्ट है, विश्व बाजार विश्व बाजार का विस्तार आधुनिक काल में किस समय से आरंभ हुआ? विश्व बाजार का विस्तार आधुनिक काल में किस समय से आरंभ हुआ? तो इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका अठारहवीं सदी। कब से हुआ? अठारहवीं सदी, यानी ऑप्शन नंबर बी राइट है। सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है तो पूरे अंत तक देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्वव्यापी आर्थिक संकट किस वर्ष आरंभ हुआ? तो विश्वव्यापी आर्थिक संकट जो है ये किस वर्ष आरंभ हुआ? तो ये उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था। कब हुआ था? उन्नीस सौ उनतीस, यानी ऑप्शन नंबर सी राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पास्ता सिसिली, पास्ता सिसिली में किसके द्वारा ले जाया गया था? तो पास्ता सिसिली यानी इटली में किसके द्वारा ले जाया गया? तो ये जो है किसके द्वारा ले जाया गया था? तो अरबों के द्वारा, यानी ऑप्शन नंबर ए राइट है। नेक्स्ट है, धन निष्कासन के सिद्धांत का प्रतिपादन किस भारतीय राष्ट्रवादी ने किया? तो इसका जो है कौन दिया था धन निष्कासन का सिद्धांत? तो ये आपका दादा भाई नौरोजी दिए थे। कौन दिए थे? दादा भाई नौरोजी, यानी ऑप्शन नंबर सी जो है इसका बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, न्यू डील को किस अमेरिकी राष्ट्रपति ने लागू किया? तो न्यू डील को कौन सा अमेरिकी राष्ट्रपति जो है लागू किया था? तो इसका सही हो जाएगा रूजवेल्ट ने। कौन किया था? रूजवेल्ट, यानी ऑप्शन नंबर सी राइट है। नेक्स्ट है, आयरलैंड में आलू अकाल कब हुआ था? तो आयरलैंड में आलू अकाल जो है ये कब हुआ था? तो ये 1850 से 55 के बीच हुआ था। कब हुआ था? अठारह सौ पचपन, अठारह सौ पचास से 55 के बीच, यानी ऑप्शन नंबर डी राइट है। नेक्स्ट है, ईस्ट इंडिया कंपनी भारत से अफीम का निर्यात किस देश को करती थी? तो अफीम का निर्यात जो है किस देश को करती थी? तो ये जो है चीन को करती थी। किसे करती थी? चीन, यानी ऑप्शन नंबर बी राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट है, भारत में नई आर्थिक नीति की घोषणा कब की गई? तो आंसर होगा आपका उन्नीस सौ इक्यानवे। कब लाया गया था नई आर्थिक नीति? तो उन्नीस सौ इक्यानवे में, नब्बे नहीं, चूंकि यहाँ जो है उल्टा पुल्टा लिखा गया है। ऑप्शन देखिए ए सी बी डी इस प्रकार से दिया गया है, तो ये आपका ऑप्शन सी सही होगा। यानी नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओपेक की स्थापना कब की गई? तो ओपेक की स्थापना जो है कब की गई? तो ये की गई 1960 में। कब की गई? 1960 में। ये जो है एक तेल निर्यातक देश है, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, बृहत उत्पादन व्यवस्था किस देश में लागू की गई? तो बृहत उत्पादन जो है किस देश में लागू की गई? तो ये की गई अमेरिका में। कहाँ की गई? अमेरिका, यानी ऑप्शन नंबर ए राइट है। नेक्स्ट है, सार्क का मुख्यालय कहाँ है? तो सार्क का जो मुख्यालय है ये कहाँ है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, यानी काठमांडू है। कहाँ है? काठमांडू जो है इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का मुख्यालय है। तो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का जो है मुख्यालय कहाँ है? तो इसका सही आंसर होगा वाशिंगटन डीसी। क्या हो जाएगा? वाशिंगटन डीसी। इसे आईएमएफ कहते हैं। क्या कहते हैं? IFM, IMF, international monetary fund, यानी ऑप्शन नंबर बी जो है इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बर्लिन सम्मेलन में यूरोपीय राष्ट्रों द्वारा अफ्रीका का बंटवारा कब हुआ? तो अफ्रीका का जो बंटवारा है वो कब हुआ था? तो इसका सही आंसर होगा उन्नीस से पचासी, यानी ऑप्शन नंबर बी जो है राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यूरोप में कौन सी संस्था का उदय आर्थिक दुष्प्रभावों को समाप्त करने के लिए हुआ? तो आर्थिक दुष्प्रभावों को समाप्त करने के लिए कौन सी संस्था बनाई गई? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी यूरोपियन इकोनॉमिक कम्युनिटी, यानी ऑप्शन नंबर डी जो है बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट है, एशियाई विकास बैंक की स्थापना कब हुई? तो एशियाई विकास बैंक की जो स्थापना है ये कब हुई? तो ये जो है 1966 में हुई और इसकी जो मुख्यालय है वो कहाँ है? तो मनीला है। कहाँ है? मनीला, यानी ऑप्शन नंबर सी जो है इसका बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ई कॉमर्स ऑफ नेशन के लेखक कौन है? तो ई कॉमर्स ऑफ नेशन के लेखक कौन है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा कडलीफ। कौन है? कडलीफ, यानी ऑप्शन नंबर डी राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जी सेवेंटी सेवन की स्थापना कब हुई? तो जी सेवेंटी सेवन की जो स्थापना है ये कब हुई? तो ये उन्नीस सौ चौंसठ में हुई। कब हुई? उन्नीस सौ चौंसठ, यानी ऑप्शन नंबर सी राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व व्यापार संगठन की स्थापना कब हुई? तो विश्व व्यापार संगठन की जो स्थापना है ये कब हुई? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, यानी उन्नीस सौ अंठानवे में। कब हुआ? उन्नीस सौ अंठानवे। इसका फुल फॉर्म होता है world trade organisation, world trade organisation, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका राइट है। नेक्स्ट है, अमेरिका के किस क्षेत्र को सोने का शहर कहा जाता है? तो अमेरिका के किस शहर को जो है सोने का क्षेत्र का, किस अमेरिका के किस क्षेत्र को जो है सोने का शहर कहा जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका एल डोराडो। कौन सा हो जाएगा? एल डोराडो, यानी ऑप्शन नंबर डी राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एपेक को voice for the Asia Pacific in the world affairs किसने कहा था? तो इसका सही आंसर कौन हो जाएगा? कौन कहे थे ये? तो ये जो है बॉब हॉक ने कहा था। कौन कहा था? बॉब हॉक, यानी ऑप्शन नंबर ए राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूमंडलीकरण शब्द का इजाद किसने किया? तो भूमंडलीकरण शब्द का जो इजाद है वो कौन किए थे? तो ये जो है आपका वीर्यान, वीर्यांग किए थे। कौन किए थे? वीर्यान, यानी ऑप्शन नंबर ए जो है इसका बिल्कुल राइट है। ये जो है इस चैप्टर का आपका टोटल 40 क्वेश्चन था, इस क्वेश्चन से एक भी जो है आपका बाहर नहीं आएगा। तो यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को शेयर भी कीजिएगा। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।